मेरी तर्फ से सबको नमस्कार सस्रीकार और यह वीडियो मैंने हिंदी बाश्या में बनाई है और यह वीडियो उन लोगों के लिए हैं जो कनेडा में एल आई एमें के पर जा चुके हैं यहां जो फ्यूचर में जाना चाहते हैं अपसर जिन बच्चों से आईलर्स के चार बैंड पांच बैंड से कम आते हैं उनको उनकी मज़्बूरी हो जाती है कि वो एल आई एमें के पर कनेडा जाते हैं पर इससे पहले कि आप एल एमें के लिए किसी से स्वब्यपादी करों जो के कनेडा की कनून मताब एक गुणा ह हैं आपको यह बात ध्यान में करने चाहिए कनेडा में सबी जॉब्स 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 होती हैं जब तक आप एक आदा महीना उसकी पढ़ाइस और वहां का एक्जाम नहीं पास करते उस चीज़ा लसंस आपको नहीं मिलता तब तक आप उस जॉब को स्टार्ट सकते हैं दूसरा काफी जौत ऐसी होती हैं जिनके अपर आपको कार के बिना आप नहीं जा सकते हुँ सेकंड हेंड कार कनेडा में लगभग पाँच जारा कनेजियन डॉलर की आती है वहां पे हर महीने रोड टस जो है जिसको आप कहते हों जिसको हमनों बाग कानेडा में इ तीसरा क्या है कि वुह आपके टाग जोंने कितनी दे रहा हैं और आपको और आपको यह क्या कर रहा है द Thai usually क्या कńप कद भूता है कि ऐल आई म्यक यह आपको वह मिनिमर्ट में बेंग करएगा पाटी को इस दो शोय करता है फिर आपको चेक दिया जाता है और मुस्ति यो तरखा है वो बैंक में ब्रेक्ट प्रास्व कि जाती है तीसरा क्या है कि जो बच्चे 10 प्रस्टू करके लिए में ख्रीद के जा रहे हैं यदि वो अपना CRS को कल्कुलेट करेंगे तो आप देखिए कि आज की देट के इसा सकते हूं कानेडा में दो साल का वरक मेर्क शीर कर सकते हो ज़ली फिर विए को कोई बास सब्सक्राइब नहीं आती है तो हमारा की कींवीडियेशन प्र्यारा के नाम इनाम nee ओपी से हर सब्सक्राइब हर नोर नुम्र है 98151011489882 95000 प्लीज टेक नाकर विजास थैंक यू वेरी मुश्ट